Hello everyone, myself Hemant Umre और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जहां पर आपको प्रोवाइड होती है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। तो आज कुछ नया मिलेगा आप लोग को। जैसे कि आपको पता है चैप्टर वन पूरा खत्म हो चुका है, पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जो मैंने कहा था हर एक सेगमेंट पे, हर एक टॉपिक पे जो अपन डिस्कस करने वाले थे पूरा निपटा दिया है सर, समाप्त, कुछ नहीं बचा है। और काफी प्रैक्टिस करवाइए, हर चीज काफी करवाइए। और मैंने आपको बोला भी है बढ़िया तरीके से उसको रिवाइज करिएगा, बढ़िया तरीके से उसको पढ़िएगा, जिसने कुछ छोड़ा हो वो कंप्लीट कर लीजिएगा, क्योंकि उतना लगा दिया तो सर फिर कहीं दिक्कत नहीं आएगी कोई एग्जामिनेशन में, इतनी मैं आपको गारंटी देता हूं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी काफी करवाए हैं। आप अगर देखें तो ncert वाले पूरे हो गए थे, एमसीक्यूज वाले पूरे हो गए थे और बहुत कुछ निपटा दिया था। ठीक है, तो आज चालू करते हैं अपना चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है structure of atom. अब जाएंगे एटम के पास। पहले चैप्टर में तो मैटर था कि किससे बना है एटम, मॉलिक्यूल, फलाना ढिमका। अब पता चल गया एटम। अब उस एटम के अंदर जाने वाले हैं, देख के आते हैं डाई लगा के क्या है उसके अंदर, कौन कौन मिलता है, किस किस से मुलाकात होती है, किस किस के साथ घूमते हैं। तो वो सारी बातें होंगी किसके अंदर, structure of atom के अंदर। लेकिन सर पहले देख तो लें कि घूमने को क्या क्या है, कहां कहां तक जाएंगे, किधर बैठ सकते हैं, किधर गप्पे मार सकते हैं, किधर क्या कर सकते हैं। तो एटम का पूरा जो structure of atom है आज मैं उस पर बताने वाला हूं ओवरव्यू। मतलब जब अपन इस चैप्टर को चालू करेंगे तो किससे चालू होगा और कहां जाके खत्म होगा, बात समझ रहे हैं। और मैं आपको फिर से कह रहा हूं, जैसे पहला चैप्टर पढ़ा है वैसे ही दूसरा पढ़ेंगे, वैसे ही हर एक टॉपिक पढ़ा जाएगा डीप में, डिटेल में, प्रैक्टिस के साथ, कहीं और नहीं, सिर्फ और सिर्फ Magnet Brains पे, कहीं पर भी नहीं। ठीक है, तो चालू करते हैं अपन आज structure of atom का ओवरव्यू। क्या चालू करते हैं? ओवरव्यू। आ जाइए, ये रहा सर ओवरव्यू। सबसे पहली बात, एटम आप लोग जानते हो, बढ़िया सा एटम, बड़ा सा, ठीक है। एटम के सब एटॉमिक पार्टिकल्स की बात करनी है कि एटम तो आ गया था सर, एटम तो पता चल गया था हमें, एटम के बारे में कई बातें आ गई थी। अब एटम के अंदर कुछ पाया जाता है कि नहीं, उसी को अपन कहते हैं discovery of some atomic particles. बात समझ गए क्या बोल रहा हूं मैं? Discovery of some atomic particles, उसके अंदर जैसे कि डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, जानते हो क्या नहीं कि भैया इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी करनी है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर देखा जाए तो एटम के अंदर का ही पार्ट है, सब एटॉमिक पार्ट है। तो भैया उसकी डिस्कवरी करनी है कि इलेक्ट्रॉन को भाई लाया कौन, इलेक्ट्रॉन को भाई पता किसने किया, और इलेक्ट्रॉन भाई मिला कहां पे, तो वो देखेंगे अपन इसके अंदर, जिसको कहते हैं डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन।
क्योंकि सर ढूंढना पड़ता है तभी कोई मिलता है, तभी किसी से बात होती है। तो वैसे हमने किसको ढूंढा? इलेक्ट्रॉन को। जब आप किसी से मिल जाते हैं तो फिर उसकी विशेषताएं देखते हैं, कैसा है, स्वीट, सिंपल, इनोसेंट, कैसा है। तो बस फिर हमने देखा उसका चार्ज क्या होता है, उसका मास क्या होता है, और चार्ज और मास के रेशियो को भी देख लिया इलेक्ट्रॉन के। इलेक्ट्रॉन के चार्ज को देखा, इलेक्ट्रॉन के मास को देखा, चार्ज और मास के बीच का रेशियो भी देख लिया। लो कुछ नहीं छोड़ा पूरा भाई, तभी तो अपना पाएंगे कि हां आप इलेक्ट्रॉन हो, आप हमारे साथ रह सकते हो, जांचना परखना हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद अपन ने देखा discovery of proton and neutrons, जो आगे चल के और सब एटॉमिक पार्टिकल्स माने गए। और अपन जानते भी एटम के अंदर तीन चीजें पाई जाती हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। वो यहां पर बात हुई, पहले डिस्कवरी हुई इलेक्ट्रॉन की, फिर हुई प्रोटॉन की, और फिर किसकी हो गई? न्यूट्रॉन की। तो ये वाला सेगमेंट जो है ऊपर वाला, ये ऊपर वाला सेगमेंट जो आपको दिख रहा है, इस सेगमेंट की बात कर रहा हूं मैं। इस सेगमेंट में अपन यही देखते हैं डिस्कवरी ऑफ, आज पेन मान ही नहीं रहा भाई अपनी बात, ये लो देख लो, मानना ही नहीं चाह रहा है आज तो, देख रहे हो क्या हो गया इसको आज। <clears throat> ये ये वाली discovery, discovery of some atomic particles. फिर उसके बाद सर ये पता चल गया कि एटम के अंदर कौन कौन होता है, इलेक्ट्रॉन मिल गया, प्रोटॉन मिल गया, न्यूट्रॉन मिल गया, सब मिल गए। अब सर एटम्स की थ्योरी कि सर अब कौन कहां पर होगा, कैसे होगा, क्या कर रहा होगा। तो तब आए हमारे एटॉमिक मॉडल्स कि एटम के बारे में बात चालू हो गई कि सर एटम ऐसा होना चाहिए, ऐसा घूम रहा होगा, ऐसा बैठा होगा, ऐसा पार्टी कर रहा होगा। फिर कोई और आया, नहीं नहीं सर वो बैठा नहीं है, वो खड़ा था, वो पार्टी वार्टी नहीं करता, वो इनोसेंट था। तो भैया अलग अलग क्या चालू हो गई भैया, राय चालू हो गई कि एटॉमिक मॉडल ऐसा, एटॉमिक मॉडल ऐसा, एटॉमिक मॉडल ऐसा। जिसमें आपने सुना, जिसमें आपने नाइन्थ में पढ़ा था सबसे पहले थॉमसन मॉडल ऑफ एटम, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? थॉमसन सर आ गए थे हमारे सबसे पहले, ठीक है, एक मॉडल को लेके। फिर भैया उसमें कुछ अच्छी बातें थी, क्योंकि सर मैंने आपको पहले भी बताया है, सर कोई भी पहली चीज आती है ना तो आप उसको ये मत सोचो कि ये तो गलत हो गई इसको हटा दो। सर अगर वो नहीं आती तो रदरफोर्ड नहीं आ पाते बाद में, और अगर रदरफोर्ड नहीं आ पाते तो बोर्स नहीं आ पाते बाद में, और बोर्स नहीं आते तो आज का क्वांटम मॉडल नहीं आ पाता। सर बेस जब तक बनेगा नहीं गलतियां निकलेंगी नहीं, और गलतियां निकलेंगी नहीं तो सुधरेंगी कब? इसीलिए सबसे पहला मॉडल आया थॉमसन मॉडल ऑफ एटम। हमारे थॉमसन अंकल ने सबसे पहले बताया कि भैया एटम मतलब क्या, एटम मतलब क्या अरेंजमेंट, एटम मतलब क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है।
कुछ बातें इनकी सही भी थी, कुछ बातें गलत हो गई तो भैया फिर डिस्कार्ड, चलो भाई बाहर निकलो, आपका काम खत्म हो गया। फिर भैया लगाम किसके हाथ में आई? रदरफोर्ड के हाथ में। नेक्स्ट हमारे शेर आए Rutherford nuclear model of atom. इनने भी कुछ बातें करी, इनने भी कुछ एक्सपेरिमेंट करे और वो एक्सपेरिमेंट भी काम करे। उन एक्सपेरिमेंट से भी हमें कुछ चीजें पता चली, उन चीजों को हमने अपनी जेब में रखा, हाँ सर ये काम की चीजें। लेकिन फिर समय के साथ उनकी भी खामियां पता चली कि सर इसमें ये हो सकता है, इसमें ये बुराई है, इसमें ये दिक्कत है। तो फिर हो गया ब्रेकअप। मतलब रदरफोर्ड मॉडल को भी फिर क्या कर दिया हमने, हटा दिया सर कि कुछ और लेके आओ, क्योंकि ये जो खामियां हैं, ये जो दिक्कतें हैं, उस दिक्कतों को भी दूर करना पड़ेगा। तो फिर कौन आया देखते हैं अभी, ठीक है। ये देखिए नीचे लिखा ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल्स। फिर रदरफोर्ड के क्या हो गए, ड्रॉबैक्स आने लगे जो हमें दिक्कत देने लगे। हमने कहा ठीक है सर देख लेंगे। फिर वहीं पर हम पढ़ेंगे एटॉमिक नंबर क्या होता है, एटॉमिक मास क्या होता है या मास नंबर क्या होता है, और एटॉमिक नंबर किस चीजों से मिलकर बनता है, किस चीजों से हम याद रख सकते हैं, और मास नंबर में कौन-कौन सी चीजें होती है। एटम का जो मास है वो डिपेंडेंसी किस पे है, क्या भैया इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है, क्या प्रोटॉन पे डिपेंड करता है, कि न्यूट्रॉन पे डिपेंड करता है, कि न्यूक्लियस पे डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है भैया मास नंबर, वो देखेंगे हम। तो ये पूरी बात इसके अंदर हम देखेंगे। फिर आता है सर आइसोबार्स एंड आइसोटोप्स। ये मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया था कि आइसोटोप्स क्या होते हैं और आइसोबार्स क्या होते हैं, वो भी अपन देखेंगे। जैसे ही अपन एटॉमिक नंबर मास नंबर पढ़ेंगे उसके जस्ट नीचे मैं पढ़ाऊंगा आपको आइसोबार्स क्या होता है और आइसोटोप्स क्या होते हैं। और एक और टर्म पढ़ाऊंगा आइसोटोन्स क्या होते हैं, वो नहीं है यहां पर लेकिन मैं पढ़ाऊंगा, मैंने बोला ना मैं पढ़ाऊंगा आइसोटोन्स, ठीक है, वो क्या होते हैं वो भी अपन देखेंगे। और फिर वही ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल, क्योंकि भैया दो ही मॉडल आए, पहला मॉडल आया थॉम्सन, दूसरा कौन सा आया रदरफोर्ड। अब रदरफोर्ड की खामियां आ गई, ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल। अब कोई तो आएगा जो इसको सुधारेगा और मैं देखना चाहता हूं वो कौन आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको अच्छे से लिखेंगे क्योंकि सर पूरे चैप्टर में अपन हर एक पॉइंट को देखेंगे। सर आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, आपको एक्स्ट्रा ही मिलेगा, कमी नहीं मिलेगी। आप ncert मिलाते हुए चलना, और मैंने कहा था Chemistry में ncert से अच्छी बुक नहीं है। ncert को पहला प्यार मान के चलिए, दिल से लगा के चलिए सर, आपको आगे तक लेके जाएगी, किसी और को नहीं लगाना, ncert को लगाना है दिल से, ठीक है, पक्का ना, ठीक है। तो फटाफट नोट डाउन करेंगे। फिर सटाक से मैं गया, जब तक स्क्रीनशॉट मारो सटाक से आया, जल्दी हो गया, <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये था अपना पहला वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं अब।
ये लीजिए सर, जब रदरफोर्ड की खामियां सामने आई, रदरफोर्ड की दिक्कतें सामने आई, तब एक भाई काम कर रहा था, एक भाई उसके पीछे अपनी मेहनत लगा रहा था, दिन रात मेहनत कर रहा था। उस भाई का नाम था बोर्स। तब जाके एक मॉडल तैयार हुआ, Bohr's model of atom, development leading to the Bohr's model of atom. Sir बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है आप लोग ने नाइन टेन में पढ़ा था कि लाखरी मॉडल आपके सामने बोर्स आया था और खत्म हो गया था। मतलब आपके हिसाब से आज भी मार्केट में एक ही मॉडल है जो सारी चीजों को फुलफिल करता है, उसका नाम है बोर्स मॉडल। तो ऐसा नहीं है। आज हम दूसरा मॉडल देखते हैं। कौन सा मॉडल देखते हैं मैं आपको बताऊंगा। तो लेकिन मार्केट में बोर्स मॉडल ऑफ एटम आया जिसने रदरफोर्ड की सारी गलतियों को सही कर दिया और एक मार्केट में नया मॉडल मिलने लगा जिसको हम कहते हैं बोर्स मॉडल ऑफ एटम। लेकिन सर बोर्स मॉडल को समझने के लिए मुझे कुछ फिजिक्स की चीजें पढ़नी पड़ गई, क्योंकि बोर्स के मॉडल में कई सारी फिजिक्स की टर्मिनोलॉजीज आ गई। मैं पढ़ाऊंगा आपको बोर्स मॉडल, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ चीजें पढ़ाऊंगा, जैसे कि wave nature of electromagnetic radiation. आप लोग जानते हैं रेडिएशन? सर एक तो सबसे पहली बात, आधे लोग घबरा जाते हैं sir radiation radiation radiation. Sir radiation मतलब कुछ खतरनाक चीज नहीं है। Sunlight is also a radiation. मतलब जब भी एनर्जी ट्रैवल करती है हम उसको रेडिएशन नाम से ही जानते हैं। आप लोग तो समझते हो भाई न्यूक्लियर ब्लास्ट हो गया या एटम बम फेंक दिया तो उसमें से जो रेडिएशन निकले उससे आप मर जाओगे। भाई यही रेडिएशन नहीं होते, सनलाइट भी रेडिएशन है। सनलाइट में तीन टाइप के रेडिएशन होते हैं sir, UV radiation, visible radiation और अपना लास्ट होता है इंफ्रारेड रेडिएशन। ये तीनों सनलाइट के अंदर पाए जाते हैं। अब क्या सनलाइट नुकसानदायक है क्या? नहीं है ना। और जिसमें ये यूवी, ये डेंजरस है, ये स्किन कैंसर कॉज करती है। और ये विजिबल की अगर मैं बात करूं तो सर इसी से तो देख पाते हो, अच्छा बढ़िया दिख रही हैं, सुंदरता, तो ये इसी से देख सकते हैं आप। और ये इंफ्रारेड, इसी से आपको पता चलता है हॉटनेस। तो सर हॉटनेस का कारण ये है, आलिया भट्ट नहीं है। तो बेसिकली इंफ्रारेड के वजह से आपको चीजें गर्म लगती हैं। और देख किससे पाते हो? विजिबल। स्किन कैंसर जो बोलते हैं ना कि सर गर्मियों में फुल स्लीव्स की पहन के घूमिए, क्योंकि सर इसकी रेडिएशन की मात्रा बढ़ जाती है, अल्ट्रावायलेट रेट्स। ये जो रोकने के लिए हमारे पूरे जो कहते हैं ना वकांडा का याद है वो शील्ड होता था जो उसको प्रोटेक्ट करके रखता था, वैसे ही हमारे अर्थ पे भी एक ओजोन की लेयर है जो हमें प्रोटेक्ट करती है, किससे? इससे। लेकिन कहीं वो डिप्लीशन फॉर्म में रहता है या कहीं पर पैचेस होते हैं तो वहां से फिर भी रेडिएशंस आ जाती हैं, और अगर वो रेडिएशंस आपकी स्किन पे पड़ती है तो कॉज करती है स्किन कैंसर्स वगैरह। ठीक है, तो इसमें पूरा रेडिएशंस देखेंगे, wave nature of electromagnetic radiations, कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के पास वेव नेचर भी होता है।
फिर इस वेव के अंदर देखेंगे क्या क्या होते हैं। ये आपने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है, फ्रीक्वेंसी होती है, वेवलेंथ होते हैं, क्रस्ट होते हैं, ट्रफ होते हैं, एम्पलीट्यूड होता है, है ना, वेव नंबर होता है, ये स्पीड ऑफ लाइट होती है, ये सब दिखाऊंगा मैं इसके अंदर, ठीक है। तो अब ये बोल रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के पास कौन सा नेचर होता है, वेव नेचर। फिर अगली थ्योरी आ जाती है, ये भी फिजिक्स से है, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। क्या? Planck's quantum theory. इनने लड़ गए, ये कहते हैं भैया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के पास अगर आपका वेव नेचर है तो उसी के पास कौन सा नेचर है, पार्टिकल नेचर है। उसी के पास क्या है, पार्टिकल नेचर है। मतलब जो रेडिएशन आ रही है उसको हम ये मानते थे बढ़िया वेव फॉर्म में आ रही होगी, लेकिन इन भाई ने तो पूरा नक्शा ही बदल दिया। इनने कहा भैया वो पार्टिकल फॉर्म में आ रही है। किस फॉर्म में आ रही है? पार्टिकल। मतलब ये कुछ ये मान के चलिए पैकेट्स के फॉर्म में आ रही है। जैसे कुरकुरे नहीं आते, पांच का पैकेट, दस का पैकेट, पंद्रह का पैकेट, तो वो कह रहे हैं एनर्जी भी पैकेट के फॉर्म में आ रही है। मैंने कहा अरे तेरी तो, तो भैया ये पढ़ेंगे अपन। मतलब अभी तक तो ये मानते थे लाइट आ रही है तो बढ़िया वेव फॉर्म में आ रही होगी, ये लीजिए, लेकिन ये कह रहा है पैकेट्स के फॉर्म में आ रही है। पहला पांच का पैकेट आ गया, फिर दस का पैकेट आ गया, पंद्रह का पैकेट, ये बड़ा पैकेट है सर, कॉम्बो पैकेट, इसमें एनर्जी ज्यादा है, तो मतलब पार्टिकल फॉर्म में ट्रेवल हो रही है। तो मतलब ये बात समझ में आई कि जो रेडिएशन होते हैं उनके पास दोनों बिहेवियर होता है, कौन कौन सा, पार्टिकल नेचर भी और वेव नेचर भी। ये भी बात करेंगे अपन अंदर, बहुत मजेदार थ्योरी है सर, बहुत मजेदार। इस पे बाद में आइंस्टीन ने भी काम किया है, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी पे। प्लैंक्स सर के साइंटिस्ट थे मैक्स प्लैंक, उनने दिया था, साथ ही साथ इस पे आइंस्टीन ने भी काम किया। और आइंस्टीन बाबा तो शेर है, आप सब जानते हैं, उनसे पंगा नहीं लेने का। फिर आगे बात करें <clears throat> evidence for the quantized electronic energy levels atomic spectra. ये जो दिख रहा है एविडेंस ऑफ क्वांटाइज, ये अभी नहीं बताऊंगा, इसके लिए बहुत सारी चीजें समझनी पड़ेगी। बस याद रखिए कि इसके अंदर एक टर्म और है, evidence for the quantized electronic energy levels और एटॉमिक स्पेक्ट्रा। अच्छा, स्पेक्ट्रा मतलब सर क्या? सर स्पेक्ट्रा मतलब स्पेक्ट्रम। मैंने आपको डिस्पर्जन पढ़ाया था, जब एक व्हाइट लाइट टूटती थी सात लाइट में, टूटती थी कि नहीं? तो ऐसे ही स्पेक्ट्रम्स हमको देखने को मिले किसके अंदर? atoms के। किसके? atoms के। सर जैसे अपन देखते हैं ये फिंगरप्रिंट दिख रहा है, ये आपका जो फिंगरप्रिंट है, ये फिंगरप्रिंट दुनिया में किसी और का नहीं हो सकता। होता है ना यूनिक आइडेंटिटी, यूआईडी। ये फिंगरप्रिंट आपकी एक आइडेंटिटी है कि ये दुनिया में किसी और का मैच नहीं करेगा। ऐसे ही भैया atoms का भी स्पेक्ट्रम होता है। क्या होता है atoms का? स्पेक्ट्रम। दैट मींस अगर वो स्पेक्ट्रम हाइड्रोजन का है तो भैया वो स्पेक्ट्रम किसी और एलिमेंट का नहीं हो सकता, वो उनका फिंगरप्रिंट है, वो उनके यूनिक आइडेंटिटी है। वो भी पढ़ाऊंगा। स्पेक्ट्रम मिलती है सर, पूरा बैंड मिलता है, कलरफुल बैंड।
अब उसमें भी कई सारे होते हैं, continuous spectrum, emission spectrum, absorption spectrum, line spectrum, ऐसे कई सारे स्पेक्ट्रम देखेंगे। तो यहां पर देखिए Bohr's model for hydrogen atom. तो भैया बोर्स ने क्या करा था, एक्सप्लेनेशन किया था लाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन, सिर्फ हाइड्रोजन का बताया था उनने। किसका बताया था? हाइड्रोजन का। बाकी फिर उसके बाद अपन पढ़ेंगे उसके लिमिटेशंस। क्या पढ़ेंगे अपन उसके लिमिटेशंस कि बोर्स की क्या दिक्कतें हो गई थी, बोर्स पूरा 100% सही क्यों नहीं था। उसने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को तो समझा दिया, लेकिन जो मल्टी इलेक्ट्रॉन स्पेक्ट्रम से उनके बारे में बात नहीं कर पाया। Sir multi electron, sir hydrogen के अंदर एक इलेक्ट्रॉन होता है तो वो नॉर्मल हो गया, लेकिन अब उससे ऊपर वाले जो एलिमेंट्स होंगे उनके पास तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, इसलिए उनको कहते हैं मल्टी इलेक्ट्रॉन atoms. उनके बारे में बात नहीं कर पाया था। इसकी कई सारी बात, 90% 80% बात किसके लिए थी? हाइड्रोजन के लिए। लेकिन ये नहीं कि भाई लिमिटेशंस आ गया तो भाई को भाव नहीं देना, भाई को बहुत भाव मिला है, भाई ने काम भी बढ़िया किया, भाई ने दिन रात मेहनत करी थी और मेहनत का फल मिलता है, मिल गया फल। लेकिन फिर कुछ काम भी कर दिए थे, कुछ दिक्कतें भी कर दी थी, इसलिए फिर लिमिटेशंस भी आ गए। अब इसको कौन सुधारेगा? तो कोई तो आएगा रक्षक दूसरा एटम का जो इसको सुधारेगा। तो ये बात क्लियर है। तो इतनी सारी चीजें हैं जो इसके अंदर क्या क्या है। इसमें दो मेन चीज मैंने उठाई, development leading to the Bohr's model of atom, दूसरा Bohr's model for hydrogen atom. Clear है इतनी बात? तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं और अगला वाला देखते हैं कि और क्या है इस चैप्टर में। जल्दी आइए। हो गया? <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं? पक्का? चलिए ये आते हैं नेक्स्ट। सर नेक्स्ट। अब सर बात ये आती है <clears throat> जो एटम था, आपने देखा होगा जब भी आप फिजिक्स पढ़ते हो तो फिजिक्स में आप पढ़ते हो भैया <clears throat> प्रोजेक्टाइल, आपकी तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन होती हैं, है ना। मेरे को तो याद नहीं है v plus v equals to U plus A T और ये जो भी होती हैं, बहुत सारी इक्वेशंस होती हैं, वो आप बढ़िया तरीके से लगाते हो। आपने देखा होगा सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके बॉल्स पे आते हैं, ये बॉल्स इतनी ऊपर से गिरी है, इसकी स्पीड क्या होगी, इसकी वेलोसिटी क्या होगी, ये इतनी तेजी से फेंकी है वेलोसिटी से हमने, तो इसके बाद प्रोजेक्टाइल क्या होगा, क्या एंगल होगा, कितनी दूर गिरेगी, फलाना ढिमका। और फिजिक्स की पूरी क्लासिकल फिजिक्स उस बॉल पे काम कर जाती है। लेकिन जो आपकी क्लासिकल फिजिक्स हैं, जो आपके फॉर्मुलेज हैं न्यूटन के, जो आपके सारे फॉर्मुलेज प्रोजेक्टाइल के आपको पढ़ाते हैं, वो हमारे एटम पे फेल हो रहे थे। हमारे एटम पे क्लासिकल फिजिक्स एक्ट नहीं कर पा रही थी। सारी की सारी फिजिक्स जो थी वो एक कोने पे रखा गई, किसके लिए? हमारी Chemistry के atoms के लिए, हमारे Chemistry के इलेक्ट्रॉन के लिए, हमारी Chemistry के न्यूक्लियस के लिए। तो फिर अब हम लोग पीछे आके बैठ गए कि भैया अब क्या करेंगे, अब कैसे निकालें। तो उसी टाइम उसी टाइम एक नई चीज का आगाज हुआ, एक नई चीज का कहते हैं ना स्टार्टिंग हुई, और वो थी क्वांटम फिजिक्स। क्या थी सर? Quantum physics. आपने एवेंजर्स देखी होगी, उसमें वो था ना एंटमैन, जो शायद कहीं चला गया था, फिर उसने आके बताता है कि भैया वहां पर टाइम ट्रेवल किया था मैंने, छोटा होके मैं गया था, ये सारी चीज, वहां पर बहुत बड़ा समय था। वही थी क्वांटम फिजिक्स। क्या थी सर? Quantum physics. क्योंकि आप खुद सोचिए, अभी मैं आपसे बात कर रहा हूं, क्लासिकल फिजिक्स उन चीजों पे एक्ट करती है जो चीजें दिखें। अब सर आप एटम की बात कर रहे हो जो तो बिल्कुल नहीं दिखना, और अब आप एटम के अंदर भी घूमने जा रहे हो इलेक्ट्रॉन से मिलने, जो और नहीं दिखेगा। अब आप उस पे लगाओगे कौन सा, आपका स्पीड का फॉर्मूला, उस पे लगाओगे आप डिस्टेंस का फॉर्मूला, कुछ समझ में आएगा उसको? जो चीज दिख नहीं रही उसकी स्पीड नापने चले हो, जो चीज दिख नहीं रही उसका डिस्टेंस नापने चले हो, जो चीज दिख नहीं रही उसका मास नापने चले हो, तो भैया कुछ तो नया लाना पड़ेगा। तब जाके हम लेके आए थे quantum mechanics model of atom, और यहीं पर आगाज हुआ था क्वांटम फिजिक्स का। उसमें हमने कुछ ऐसे फॉर्मूलेस तैयार करे थे जो बात करते हैं माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए। किसके लिए बात करते हैं सर? माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए। और वहीं से अंजाम हुआ था ड्यूअल बिहेवियर ऑफ मैटर का। एक भाई आया था डी ब्रॉगली, लड़ गया वो तो सीधे, कहता है आपने लाइट को तो दोनों बिहेवियर दे दिए, वेव और पार्टिकल, और भाई पार्टिकल का क्या, मैटर का क्या, मैटर जो है पार्टिकल जो पड़ा है रास्ते में उसका क्या, इलेक्ट्रॉन का क्या, इलेक्ट्रॉन को क्या आप पार्टिकल मानोगे और भाई को पार्टिकल, वो भी चलता है वेव में यूं यूं, वो भी दौड़ लगाता है। अब भाई क्या करे, पब्लिक तो बोलती है हाँ मानना तो पड़ेगा, दिख तो रहा नहीं है, मान लेते चलता होगा ऐसे ऐसे। उसने कहा मानो मत, मैं दूंगा फॉर्मूला। तो उसने ये बोला कि सर मैटर के पास भी ड्यूअल बिहेवियर होता है, मैटर पार्टिकल तो है तो पार्टिकल नेचर तो दिखाएगा, साथ ही साथ यूं यूं दिखाएगा, यूं यूं मतलब वेव फॉर्म भी दिखाएगा। तो वहीं से उस वेव को नाम दिया था डी ब्रॉगली वेव। वो जब मैं अंदर आऊंगा ना और बढ़िया तरीके से समझाऊंगा। और वहीं पर आए थे हमारे एक और भाई जिनका नाम था हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। सर दोनों बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आपके स्कूल में दोनों पूछी जाती हैं। आपके स्कूल के मास्टर साहब और मास्टर साहबनी दोनों को फेवरेट टॉपिक है, पक्का पूछेंगे हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है, कैसे होता है, क्या देखने को मिलेगा। और यहीं से हमारा नया मॉडल आया था quantum mechanics model of the atom, जो आज सबसे ज्यादा हद तक माना जाता है। हम ये नहीं कह रहे कि भाई पूरा सही है, लेकिन सबसे ज्यादा अभी कौन सही है? Quantum mechanics model of atom सबसे ज्यादा सही है। बहुत सारी चीजें इसके अंदर देखने को मिलेंगी और देखेंगे भी अपन, ठीक है। और जो मैंने आपको बताई ना एक नई फिजिक्स आई है जिसको कहते हैं क्वांटम फिजिक्स, उस पर बात करूंगा मैं। सर बहुत मजा आता है वो टॉपिक जब आता है ना, आप मानेंगे नहीं, आप भी चिल्लाएंगे मैं भी चिल्लाऊंगा।
बढ़िया। केजीएफ मूवी नहीं जब भाई की एंट्री होती है, वैसी एंट्री होती है किसकी? क्वांटम फिजिक्स की, क्योंकि आप फंस गए थे, क्या होगा क्या होगा क्या होगा, और अब एंट्री लेती है क्वांटम फिजिक्स, तो भयंकर मजा आएगा उसमें, ठीक है। चलिए, तो जब आएगा तब देखेंगे। उसके बाद उसमें क्या सर, तब जाके quantum mechanics model of atom में आया ऑर्बिटल्स। ये क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन के सबसे ज्यादा पाए जाने की प्रोबेबिलिटी यही होती है ऑर्बिटल्स। मतलब आप समझ रहे हैं, अभी तक भाई लोगों ने कुछ मॉडल्स ने यही बात करी थी, एटम के अंदर कौन होता है? इलेक्ट्रॉन। एटम के अंदर कौन होता है? प्रोटॉन। एटम के अंदर कौन होता है? न्यूट्रॉन। एटम के अंदर कौन होता है? न्यूक्लियस। अब एटम के अंदर जगह भी होती है जिसका नाम है ऑर्बिटल्स। तो आप देख रहे हैं और चीजें विकसित होती जा रही हैं और चीजें क्लासिफाई होती जा रही हैं। ये फुल बताएंगे एटम के अंदर क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या चीजें नहीं है। एटम के अंदर स्विमिंग पूल है, एटम के अंदर भैया शॉपिंग मॉल है, एटम के अंदर वॉशरूम है, सब पता चलेगा। क्योंकि भाई अपन नहीं देख सकते, अपन पॉसिबल ही नहीं है, अपन बड़े लोग हो गए, अपन क्लासिकल फिजिक्स वाले हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन कौन सी फिजिक्स वाला है? क्वांटम फिजिक्स वाला है। अगर उससे पंगा लेना है तो क्वांटम फिजिक्स को सीखना पड़ेगा, सीखेंगे। फिर आता है सर क्वांटम नंबर्स, और अगर आपने क्वांटम नंबर पढ़ लिया तो आप बता दोगे एक इलेक्ट्रॉन कहां पाया जाएगा, कहां रह रहा होगा, क्या खा रहा होगा, कैसे बैठा होगा, कैसे सो रहा होगा। इलेक्ट्रॉन के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन कौन देता है? क्वांटम नंबर्स। ये ग्रुप ऑफ नंबर्स होते हैं। सर ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके स्कूल का, और इस पे मैं बहुत प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। मैंने बोला ना सर, आप अभी तक जो एटम को समझते हैं, एटम बहुत खतरनाक निकलने वाला है, विशालकाय एटम बनने वाला है। फिर ये जो ऑर्बिटल है, रहने की जगह, जैसे आपका नहीं होता one B H K, two B H K, three B H K bungalow, समझ रहे हो? बाहर स्विमिंग पूल, अंदर स्विमिंग पूल, बढ़िया बालकनी होनी चाहिए, वैसे इनकी भी ऑर्बिटल होती है भाई। कोई बड़ी ऑर्बिटल, कोई छोटी ऑर्बिटल, कोई तगड़ी ऑर्बिटल, कोई लंबी चौड़ी ऑर्बिटल, कोई बाहर रह रहा है, कोई अंदर रह रहा है। इनके भी नए नए घर होते हैं ऑर्बिटल के, क्योंकि भैया इलेक्ट्रॉन रहता है ऑर्बिटल में, तो ऑर्बिटल घर हो गए, तो भैया इनके भी नए नए घर होते हैं, वो देखेंगे अपन इसके अंदर। फिर एनर्जीज ऑफ ऑर्बिटल, जैसे आपके घर का रोकड़ा होता है ना, एक करोड़ का घर है, पचास लाख का घर है, वैसे इनकी ऑर्बिटल की भी एनर्जी होती है। बताओ भाई, दस जूल, पंद्रह जूल, पचास जूल, सौ जूल, तो भैया उनकी एनर्जीज पे ही बात करूंगा। मैंने कहा ना, मैं आपको आपको बना दूंगा इलेक्ट्रॉन, और आप जैसा जैसा दिन में करते हो वैसे ही वो इलेक्ट्रॉन भी करता है। मैं आपको बोल रहा हूं, इस टॉपिक पे आने दो, आप ये बोलोगे सर बात मेरी कर रहे हो कि इलेक्ट्रॉन की कर रहे हो, और पूरी सिमिलैरिटी वाली बात करूंगा, पूरी कहानी है।
और सर कहानी के तरीके से याद रखोगे तो पढ़ाई हो जाएगी इंटरेस्टिंग। जैसे मूवी देख के नहीं आते हो, मूवी के डायलॉग याद हो जाते, क्यों सर? इंटरेस्टिंग लेवल, एंटरटेनमेंट। वैसे ही मैं कह रहा हूं ये चैप्टर याद करवा दूंगा, इंटरेस्टिंग चीजें लेके आऊंगा। शुरू में थोड़ी डिस्कवरी हो जाने देना, फिर तो जो चैप्टर चलेगा एकदम धड़ाके से, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं, तो ये हो गया filling of orbitals in atom. जैसे आपके घर में नहीं होता, ये रूम तेरा, ये रूम तेरा, ये रूम मेरा, वो रूम खाली, कोई भी आएगा उसमें रख देंगे। बस वैसे ही फिलिंग है कि भैया कौन सी ऑर्बिटल में कौन से इलेक्ट्रॉन रहेंगे, कौन सी ऑर्बिटल खाली रहेंगी, कौन सी ऑर्बिटल पहले भराएंगी, कौन सी ऑर्बिटल में मेहमान आएगा, तो वो सब देखेंगे। फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ atoms, कि इलेक्ट्रॉन्स को किस तरीके से जमाया जाएगा उसके अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद stability of complete filled and half filled subshells. ये क्या मतलब हुआ सर? कुछ atoms बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं, कुछ atoms बहुत ज्यादा अनस्टेबल होते हैं, और इसका कारण क्या होता है वो इसके अंदर देखने वाला हूं। Stability of completely filled and half filled orbital, ये क्या है, कैसी है, क्यों है, किस लिए है, वो सब बताऊंगा मैं इसके अंदर। तो समझ में आया? तो इसके अंदर दो सेक्शन बांटे मैंने, towards quantum mechanics model of the atom और quantum mechanical model of atom, जो आज तक का सबसे बढ़िया एटम सॉरी मॉडल है और अभी भी है, कई सालों तक भी रहेगा। फिर आगे का तो नहीं पता, क्योंकि कोई भी चीज का भरोसा नहीं है कब बदल जाए, ठीक है। कलयुग है सर। चलिए तो फटाफट इसको नोट डाउन करेंगे, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी आ जाइए। चलिए तो नोट डाउन हो गया। तो ये तीन आपको पता होना चाहिए। यहां तक बात क्लियर है? ये दो पॉइंट बनाए मैंने, ये दो पॉइंट नहीं है सर, ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके अंदर सारी चीजें जाएंगी। ये बड़ा टॉपिक है सर, पिछले वाले चैप्टर से बड़ा है। ये वाला है फिर, और एक ये वाला है। तो ये तीन आपको पता होने चाहिए। सबसे मेन मेन हेडिंग एक और बार, discovery of some atomic particle, इसके अंदर सब देखूंगा। फिर एटॉमिक मॉडल, कौन कौन भाई आए। फिर development leading to Bohr's model, Bohr's model important है इसलिए बोर्स मॉडल। फिर भैया बोर्स मॉडल किसके लिए? हाइड्रोजन एटम के लिए। और लास्ट में आ गया लिमिटेशंस। फिर नया मॉडल आया जिसका नाम था quantum mechanics model of the atom, और इसी पे कहानी चलती जाएगी और चलती जाते जाते समाप्त हो जाएगी। तो बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं? कंफर्म? ठीक है सर। चैप्टर बड़ा है और चैप्टर इंपॉर्टेंट है। अच्छा सर इंपॉर्टेंट भी है, हाँ। ऐसा मत सोचो Chemistry पढ़ा रहा हूं और आप लोग कहीं पर इधर उधर ना जाएं, इस चैप्टर को ध्यान ना दे इसलिए बोल रहा हूं। नहीं सर, पहला चैप्टर बेस था, हर जगह यूज आएगा, लेकिन ये चैप्टर इतना बड़ा है और साथ ही साथ इसकी बात करो तो देखो ना तीन स्लाइड्स में आया है सर, ये इतना बड़ा चैप्टर है जो बहुत ज्यादा काम में आता है। क्यों सर? कॉम्पिटिटिव लेवल पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, चाहे आप नीट देख लो चाहे जेई देख लो। अभी आप जब देखोगे ना आपके 11th में जब ये चैप्टर आएगा आपके कोर्स में, सर वेटेज देखिएगा, सेकेंड चैप्टर हो गया, फोर्थ चैप्टर हो गया, इक्विलिब्रियम हो गया, ऑर्गेनिक Chemistry हो गई, हाइड्रोकार्बन्स हो गई, ये बड़े चैप्टर्स हैं जिनका वेटेज बहुत ज्यादा है। तो इसीलिए इनको बहुत आराम से फोकस से पढ़ना। और मैं तो बस कह रहा हूं, बस आ जाना 8 बजे रोज, अपने आप पढ़ाई हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तीन चीजें कर लेना, फोकस पूरी क्लास भर, कोई भी लाइव सेशन हो फोकस पूरे लाइव सेशन पे, बाकी जो चल रहा है चलने दो, घर में जो चल रहा है चलने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अपनी हेल्थ और पढ़ाई पे ध्यान दो। दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट सर, कंसिस्टेंसी। रोज रात को 8 बजे डिसिप्लिन होना चाहिए, हमें इतना पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है। और तीसरी चीज, जो काम दूं रिवाइज का प्रैक्टिस होना चाहिए। अगर ये तीन मंत्र आपने साल भर या 2 साल रख लिए सर, आपका सफल हो जाएगा जीवन, सारी तीरथ हो जाएगी। एक बार मेहनत करनी है शुरू में कर लो, नहीं तो फिर ग्रेजुएशन के बाद मौका मिलेगा, नहीं तो फिर पूरी लाइफ लॉन्ग मेहनत करनी पड़ेगी। तो एक छलांग लगानी है, सबसे बढ़िया छलांग का मौका होता है पहली एंट्रेंस 12वीं के बाद, उसी में मार दो छलांग। और पूरा मैं यहां पर आपका वो जो कहते हैं ना लॉन्चर तैयार कर रहा हूं, बस आपको उचकना ही है तेजी में छलांग के लिए, लेकिन उसके लिए पढ़ना पड़ेगा पूरे रास्ते भर। अब आप सोचो सीधे यहीं आओगे, यहीं से कुदा दूंगा, तो ऐसा नहीं होगा, पढ़ना पड़ेगा, तीनों मंत्र को अपनाना पड़ेगा, कंसिस्टेंसी, फोकस और प्रैक्टिस। ठीक है, तो इतना सब कुछ देखेंगे चैप्टर में। बस कल से मिलने वाले हैं, कल 8 बजे से आपका पहला लेक्चर चालू हो जाएगा और मजा आना चालू हो जाएगा। इसीलिए बने रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ, जहां पर हर एक टॉपिक कवर करूंगा जो कोर्स में अभी है या नहीं है। क्यों? क्योंकि जो नहीं है वो जेई या फिर नीट में है। तो हर एक चीज डीप में बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस के साथ आप देखेंगे बोर्ड पे मुझे और मेरे साथ। हर एक क्वेश्चन फुल सॉल्व कराऊंगा जैसा मैंने चैप्टर 1 में कराया था। ठीक है, बस आपका काम है जुड़े रहिए, लगे रहिए, और कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में बताते रहिए। समय लगेगा थोड़ा, लेकिन आप मान के चलिए सर मजा बिल्कुल आएगा और आप कहोगे हाँ सर 11वीं की Chemistry पढ़ी है, ताकत से पढ़ी है। फिर कोई आ जाए आपके सामने बराबरी करने के लिए, फिर आएगा मजा। ठीक है, तो भैया लगे रहिए, जुड़े रहिए और बने रहिए मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। सारे लेक्चर्स आपको यूट्यूब पे बराबर मिलेंगे, हर दिन मिलेंगे, 8 बजे मिलेंगे। लेकिन अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पे भी जाके सारे लेक्चर्स देख सकते हैं प्लेलिस्ट के फॉर्म में, कोई दिक्कत नहीं आएगी। या फिर मोबाइल फोन के ऐप के थ्रू भी एक्सेस कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी आप जानते हैं जैसे कि Magnet Brains के टॉपर्स और Magnet Brains आपके लिए लेके आया है टॉप कोर्सेस।
अगर बात करें अपन इंग्लिश मीडियम की तो CBSE जो पढ़ाता हूं मैं, मेरा नाम हेमंत उमरे, class 11 की Chemistry. दूसरी बात, स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई और ओलंपियाड जैसे कोर्सेज सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, वो भी बिल्कुल फ्री। साथ ही साथ एक और चैनल है जिसका नाम आपको पता ही चल गया होगा, रोज बताता हूं मैं, हिंदी मीडियम चैनल, जिस पे भी CBSE, यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड और एमपी बोर्ड जैसे कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल है बिल्कुल फ्री। तो सर बस तैयार हो जाइए, एकदम कमर कस लीजिए, मैंने तो कस ली है। एक रस्सी का टुकड़ा मेरे हाथ में, दूसरा एंड आप पकड़ लीजिए, मैं नहीं छोड़ूंगा, लेकिन आप अगर पकड़े रहे तो घसीट के ले जाऊंगा एकदम, और जो लॉन्चिंग पैड की बात करी थी पहुंचाऊंगा। ठीक है, तो मिलते हैं कल 8 बजे पहला लेक्चर के साथ, पहला टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.